200 से भी अधिक वर्षों से साइकिल में निरंतर बदलावों और आविष्कारों के बाद इसका आधुनिक स्वरूप सामने आया है। चाहे साइकिल की बनावट हो, इसके अलग-अलग कलपुर्जे हों या फिर इसकी कार्यप्रणाली, हर जगह विज्ञान के सिद्धांत अंतर्निहित हैं। साइकिल की खूबसूरती यह है कि एक ही साइकिल सवार इच्छानुसार बहुत तेज गति भी पा सकता है और बहुत ताकत पाके ऊंची चढ़ाई भी चढ़ सकता है। तो यह साधारण से दिखने वाली साइकिल ये कैसे संभव कर पाती है, इसे आज के वीडियो में समझेंगे। साधारण साइकिल में एक चेन होती है जो कि पैडल के द्वारा आगे और पीछे के दांतदार चक्के के बीच में घूमती है। जितनी ऊर्जा आप लगाएंगे साइकिल उतनी ही तेज चलेगी। चेन जिन दांतदार चक्कों पर घूमती है उन्हें स्प्रोकेट्स कहते हैं। आगे वाला स्प्रोकेट पैडल से जुड़ा होता है और पीछे वाला स्प्रोकेट पहिए से जुड़ा होता है। गियर वाली साइकिल में पैडल से पिछले पहिए में ऊर्जा पहुंचाने के लिए गियर सिस्टम का उपयोग होता है। इसमें पिछले पहिए पर एक स्प्रोकेट न होकर अलग-अलग आकार के ढेर सारे स्प्रोकेट्स का एक समूह होता है। साथ ही एक ऐसी प्रणाली होती है जिससे चेन को एक स्प्रोकेट से दूसरे स्प्रोकेट में भेजा जा सकता है। साधारण बोलचाल की भाषा में साइकिल के स्प्रोकेट्स के लिए गियर शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। स्प्रोकेट्स और गियर्स दोनों का ही उपयोग यांत्रिक शक्ति को टॉर्क के रूप में एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाने में किया जाता है। हालांकि साइकिल के स्प्रोकेट्स और अन्य मशीनों में इस्तेमाल होने वाले गियर्स में अंतर होता है। स्प्रोकेट में दांतदार चक्का होता है और ये दांत इस तरह बने होते हैं कि ये किसी चेन या बेल्ट के खांचों में फिट हो जाते हैं। इस चेन से दो स्प्रोकेट्स जुड़े होते हैं, इसीलिए यदि एक स्प्रोकेट इस दिशा में घूमता है तो दूसरा स्प्रोकेट भी उसी दिशा में घूमता है। गियर भी एक दांतदार पहिया है, लेकिन इसमें दांत इस तरह बनाए जाते हैं कि ये दूसरे गियर के साथ फंस जाते हैं, यानी गियर एक दूसरे के साथ पूरी तरह फंस कर या इंटरलॉक होकर ही जुड़े रहते हैं। जैसे कि दिखाए गए स्पर गियर प्रणाली में जब एक गियर घूमता है तो यह दूसरे गियर को उल्टी दिशा में घुमाता है। इस तरह दूसरा गियर टॉर्क को उल्टी दिशा में संचारित करता है। अगर यहाँ पर इस तरह तीसरा गियर लगा दें तो यह अब पहले गियर की दिशा में ही घूमने लगता है। गियर्स कई अन्य तरह के भी होते हैं और सभी तरह के गियर्स टॉर्क या पावर को एक जगह से दूसरी जगह संचारित करते हैं। ये या तो गति या टॉर्क को घटा बढ़ा सकते हैं।
या फिर घूमने की धुरी की दिशा को बदल देते हैं। साइकिल में गियर्स नहीं होते हैं, इसमें दो स्प्रोकेट्स होते हैं जो कि चेन द्वारा जुड़े होते हैं और टॉर्क को एक जगह से दूसरी जगह संचारित करते हैं। आप जानते हैं कि साइकिल में पैडल मारने से चेन पिछले पहिए को घुमाती है, लेकिन अगर पैडल मारना बंद कर दें तो पिछला स्प्रोकेट और चेन घूमना बंद कर देते हैं और एक टिक टिक सी आवाज़ आती है। क्या आपने सोचा है कि पहिया तो घूम रहा है लेकिन चेन और स्प्रोकेट नहीं घूम रहे हैं और ये टिक टिक सी आवाज़ क्यों आ रही है? और अगर पैडल को उल्टी दिशा में चलाएं तो पहिया उल्टी दिशा में क्यों नहीं घूमता है? ऐसा फ्री व्हील के कारण होता है। अगर आप ध्यान से देखें तो पिछला स्प्रोकेट सीधे पहिए के एक्सल से नहीं जुड़ा होता है, इसमें स्प्रोकेट और एक्सल के बीच में रैचेट होता है, यानी कि रैचेट पहिए के एक्सल पे लगा होता है। रैचेट और स्प्रोकेट को साथ में फ्री व्हील कहते हैं। जब हम पेडलिंग करते हैं तो चेन से स्प्रोकेट और पिछला पहिया घूमता है और हम आगे बढ़ते हैं। पहिए के एक्सल में फ्री व्हील लगा देने से पेडलिंग रोक देने पर पिछला स्प्रोकेट पहिए के साथ नहीं घूमता है। इस वजह से चेन नहीं घूमती है और पैडल भी नहीं घूमते हैं और हम बड़ी आराम से अपने पैरों को पैडल पे स्थिर रख सकते हैं। इस फ्री व्हील का आविष्कार अमेरिका के विलियम वॉन एंडन ने अठारह सौ उनसत्तर में किया था। उन्होंने अपनी साइकिल के अगले पहिए में इसे जोड़ा था। फ्री व्हील का रैचेट कैसे काम करता है, अब इसे समझते हैं। आप देख सकते हैं कि रैचेट को इस दिशा में घुमाने पर यह बहुत आसानी से घूमता है, लेकिन उल्टी दिशा में घुमाने पर यह अटक जाता है और बिल्कुल नहीं घूमता है। रैचेट को खोल कर देखें तो इसके अंदर की ओर दांत होते हैं। इन दांतों के एक ओर के किनारों में एक तेज़ ढलान होता है, जबकि इसके दूसरी ओर कम झुकाव वाला ढलान होता है। रैचेट में धातु का एक टुकड़ा होता है जिसे पॉल कहते हैं। जब चेन के जरिए स्प्रोकेट को इस दिशा में घुमाया जाता है तो रैचेट का पॉल दांतों के इस तेज़ ढलान वाले हिस्से में आकर उसमें इस तरह गिर जाता है और अटक जाता है। अब स्प्रोकेट रैचेट के साथ लॉक हो जाता है। जब स्प्रोकेट रैचेट के साथ लॉक हो जाता है और इस स्थिति में पैडल से चेन घुमाने पर स्प्रोकेट और रैचेट आगे की ओर को घूमते हैं और रैचेट के बीच में पहिए का एक्सेल भी आगे की ओर को घूमने लगता है। अगर चेन को घुमाना रोक दें तो स्प्रोकेट और रैचेट तो घूमना बंद हो जाते हैं, लेकिन घूमते हुए पहिए की गति के कारण रैचेट के अंदर एक्सेल भी इस दिशा में घूमता रहता है।
रैचेट के अंदर का हिस्सा घूमने से पॉल इन दांतों के ऊपर खिसकता है, लेकिन उसमें अटकता नहीं है। इस वजह से एक्सेल और पहिया बिना रुके घूमते रहते हैं, जबकि स्प्रोकेट, चेन और पैडल स्थिर रहते हैं। पॉल के दांतों पर रगड़ने की आवाज़ ही है जो हमें पैडल रोकने पर टिक टिक की आवाज़ की तरह सुनाई देती है। है ना ये बहुत उपयोगी डिज़ाइन। रैचेट के कारण पैडल को उल्टी दिशा में घुमाने पर पहिया उल्टी दिशा में नहीं घूमता है। लेकिन अब हम एक ऐसी साइकिल देखते हैं जिसमें पैडल को किसी भी दिशा में घुमाएं, लेकिन साइकिल आगे ही जाती है। इसमें दो चेन हैं जो दो अलग-अलग फ्री व्हील और चेन व्हील या स्प्रोकेट पर घूमती हैं। पहली चेन साइकिल की साधारण चेन की तरह काम करती है। यह इस ओर से जाकर फ्री व्हील के ऊपर से होकर गुजरती है, लेकिन दूसरी चेन को इस ओर से इस तरह से ले जाया गया है कि वह दो पुली के ऊपर से जाकर दूसरे फ्री व्हील पर उल्टी दिशा से गुजरती है। जब पैडल को आगे की ओर घुमाते हैं तो पहली चेन और फ्री व्हील साधारण साइकिल की तरह पिछले पहिए को आगे की ओर को घुमाते हैं। इस वक्त ये दूसरा फ्री व्हील दूसरी दिशा में घूम रहा है। ऐसा इसीलिए क्योंकि यह दूसरी चेन दिशा बदलकर दूसरे फ्री व्हील पर जा रही है, यानी इस वक्त ये दूसरी चेन अपने फ्री व्हील से जुड़ी नहीं है। जब पैडल पीछे को घुमाते हैं तो पहली चेन का अपने फ्री व्हील से संपर्क हट जाता है, लेकिन दूसरी चेन और उसके फ्री व्हील को देखिए। इस वक्त ये फ्री व्हील सीधी दिशा में घूम रहा है, जिसकी वजह से अब यह चेन उससे जुड़ गई है। इसीलिए अब पहिया इस फ्री व्हील के कारण आगे की ओर घूम रहा है। अब बात करते हैं पैडल और पहिए के घूमने के संबंध के बारे में। जब साइकिल को पैडल किया जाता है तो चेन और फ्री व्हील के द्वारा साइकिल का पिछला पहिया घूमता है। यहाँ पैडल और अगले स्प्रोकेट द्वारा एक पूरा चक्कर होने पर पिछला स्प्रोकेट जितने चक्कर लगाता है उसे स्प्रोकेट अनुपात या स्प्रोकेट रेशियो कहते हैं। क्योंकि पैडल और पिछला पहिया इन स्प्रोकेट से जुड़े हुए हैं, इसीलिए जिस अनुपात में ये स्प्रोकेट घूमते हैं उसी अनुपात में पैडल और पिछला पहिया घूमते हैं। साधारण साइकिल में दोनों स्प्रोकेट्स अलग-अलग आकार के होते हैं और इसीलिए इनमें दांतों की संख्या भी अलग-अलग होती है। आपकी साइकिल का स्प्रोकेट रेशियो क्या है, यह जानने के लिए पहले समझते हैं कि स्प्रोकेट रेशियो निकाला कैसे जाता है।
इस सिस्टम को देखिए, इसमें आगे और पीछे के दोनों स्प्रोकेट्स समान साइज़ के हैं, इसीलिए इनमें दांतों की संख्या भी समान है। तो आगे का स्प्रोकेट जितना घूमता है, चेन के जरिए पीछे का स्प्रोकेट भी उतना ही घूमता है। दोनों ही स्प्रोकेट में निशान लगाकर आप देख सकते हैं कि आगे का स्प्रोकेट जब एक चक्कर पूरा करता है तो पीछे का स्प्रोकेट भी अपना एक चक्कर पूरा कर लेता है। ध्यान दीजिए कि घूमते हुए दोनों स्प्रोकेट की गति बराबर है। इस स्थिति में दोनों स्प्रोकेट्स में बराबर टॉर्क होता है, यानी पैडल में जितना टॉर्क लगाते हैं पिछले पहिए में उतना ही टॉर्क मिलता है। इस स्थिति में स्प्रोकेट का अनुपात एक अनुपात एक होता है। अगर स्प्रोकेट का यह सिस्टम आपकी साइकिल पे लगा होता तो पैडल को एक पूरा चक्कर घुमाने से पहिया भी एक ही चक्कर घूमता। अब यदि आगे के स्प्रोकेट में 20 दांत हों और पीछे के स्प्रोकेट में 10 ही दांत हों तो इसका मतलब है कि पैडल जब एक पूरा चक्कर लगाएगा तो पहिया दो चक्कर पूरे कर लेगा। ध्यान दीजिए कि घूमते हुए दोनों स्प्रोकेट की गति अलग-अलग है। पिछला स्प्रोकेट अगले स्प्रोकेट से दुगनी गति से घूम रहा है। यहाँ पैडल में जितना टॉर्क लगाते हैं उसका आधा टॉर्क पिछले पहिए में मिलता है। यहाँ पे स्प्रोकेट रेशियो या स्प्रोकेट अनुपात दो अनुपात एक है। वैसे ही यदि अगले स्प्रोकेट में पिछले स्प्रोकेट की तुलना में दांत कम कर दें तो क्या होगा? उदाहरण के लिए इस सिस्टम को देखिए, अगले स्प्रोकेट में 10 दांत हैं और पिछले स्प्रोकेट में 48 दांत हैं। इसमें पैडल जब लगभग पाँच चक्कर पूरा करता है तब पिछला पहिया एक ही चक्कर घूम पाता है, जिससे पहिया भी एक ही चक्कर घूमता है।
इसी वजह से पैडल में जितना टॉर्क लगाते हैं उसका पाँच गुना टॉर्क पिछले पहिए में मिलता है।
यानी पहिए को एक पूरा चक्कर घुमाने के लिए हमें पैडल के पाँच चक्कर लगाने पड़ते हैं। यहाँ पर स्प्रोकेट रेशियो एक अनुपात पाँच है। हमारी इस साइकिल में ऐसा ही है। इस स्थिति में पेडलिंग बहुत आसान होती है और हमें बहुत कम बल लगाना पड़ता है। इस स्थिति में पिछला पहिया काफ़ी धीमे घूमता है, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा टॉर्क मिलता है। इसी गुण का उपयोग करके कम बल लगाकर साइकिल को चढ़ाई पर आसानी से चढ़ाया जा सकता है। अब यदि हम आगे के स्प्रोकेट को बहुत बड़ा और पीछे के स्प्रोकेट को बहुत छोटा कर दें तो स्प्रोकेट रेशियो या गियर रेशियो बहुत ज़्यादा हो जाता है। यानी पैडल के एक चक्कर घूमने पर पहिया कई चक्कर घूम जाता है और अधिक दूरी तय कर लेता है, लेकिन ऐसा करने के लिए बहुत ज़्यादा ताकत लगानी पड़ती है। अब हम अपने इस साइकिल में देखते हैं कि स्प्रोकेट रेशियो कितना है। इस पैडल से जुड़े आगे वाले स्प्रोकेट में 48 दांत हैं।
जबकि इस पीछे वाले पहिए से जुड़े पिछले स्प्रोकेट या फ्री व्हील में 18 दांत हैं। यानी कि यहाँ पर जो स्प्रोकेट का अनुपात है वह लगभग तीन अनुपात एक का अनुपात है। और इस साइकिल में देखते हैं कि पैडल के एक चक्कर घूमने पर यह पहिया लगभग तीन चक्कर घूम लेता है। इस साइकिल में स्प्रोकेट रेशियो स्थिर है। गियर वाली साइकिल में अलग अलग स्प्रोकेट रेशियो पाने के लिए अलग अलग आकार के स्प्रोकेट लगाए जाते हैं ताकि ढलान और चढ़ाई के अनुसार स्प्रोकेट अनुपात को बदला जा सके। स्प्रोकेट अनुपात को बदलने के लिए इस तरह की साइकिल में डीरेलर प्रणाली होती है, जिससे कि चेन अलग अलग स्प्रोकेट में खिसक सके। अगले डिरेलर के द्वारा साधारणतः दो या तीन साइज़ की चेन रिंग कंट्रोल होती है, जबकि पिछले डिरेलर द्वारा पिछले पहिए में लगे तीन से सात अलग अलग साइज़ के स्प्रोकेट्स कंट्रोल होते हैं। उदाहरण के लिए अगर हमारे पास दो साइज़ की चेन रिंग या अगली स्प्रोकेट्स हैं और तीन साइज़ की पिछली स्प्रोकेट्स हैं तो हम यहाँ पर दो गुणा तीन यानी कि छः संयोजन प्राप्त कर सकते हैं, यानी कि छः अलग अलग गति प्राप्त कर सकते हैं। जब हमें बहुत ज़्यादा टॉर्क चाहिए होता है तो हम कई सारे गियर्स का इस्तेमाल करते हैं ताकि छोटे छोटे गियर्स को तेज़ी से घुमाकर बहुत बड़े गियर को धीरे से घुमा सकें।
तो आज के वीडियो में हमने देखा कि स्प्रोकेट्स और गियर्स का इस्तेमाल करके साइकिल हमें बहुत तेज़ गति भी दे देती है और ज़रूरत पड़ने पर बहुत ज़्यादा टॉर्क देकर बहुत ज़्यादा शक्ति देती है, जिससे हम बहुत ऊँची जगह पर भी बड़ी आसानी से पहुँच जाते हैं।
गियर्स या स्प्रोकेट्स साइकिल के अलावा कई अन्य मशीनों में, जैसे घड़ियों में, गाड़ियों में, खिलौनों में कई तरह से यूज़ होते हैं। तो आप भी अपने आसपास देखिए और समझिए कि गियर्स या स्प्रोकेट्स किस तरह से और कहाँ-कहाँ इस्तेमाल किए जाते हैं। धन्यवाद।